पर ये विध्यारतियों हम आपको पिछली वीडियो हो में दी इुनिट राट करा रहे हैं समझा रहे हैं सबसे मैं कोशन का समझना होता है ुचाहां दें हान देखी कोशन क्या ज़या द्यान दें देखी कोशन क्या है ज़रा कोशन पर ध्यान दें आपका कोशन है सैग ठीटा वराबर दो तो ठीटा का मान गयाद करो ज़रा ध्यान दें सेग ठीटा वराबर दो तो ठीटा का मान गयाद करें यहाँ पर हम आपको सलूसन भी कराएंगे और आपको फार्मुला भी याद कराएंगे तब आप कह सकते हैं एक तीर से दो निसान यह कह सकते हैं सेग ठीटा वराबर दो तो सेग ठीटा वराबर दो तो सेग ठीटा वराबर दो तो दो की बैलू सेग में क्या होती है सेग साट तो यहाँ से आपको ठीटा वराबर क्या मिल जाएगा साट जरा ध्यान दे क्या मिला आपको ठीटा वराबर साट मिल गया अब हमें साट को रेडियन में चेंज करना जरा ध्यान दियां आप किसमें चेंज करना रेडियन में तो रेडियन में पाई का मान क्या होता है एक सो असी होता है जरा ध्यान दियां आप रेडियन में पाई का मान उपर नीचे गुणा करना जो आपके सामने हमने लिख भी रखा अब आप देखिए 180 मतलब एक पाई वाले मान को हम नहीं काटेंगे बागी 60 और जो बटे में आपका 180 दे रखा इसको जब आप काटेंगे तो 60 में आपकाटो जर्रा दियान दें 60 गुणा 180 टके 180 या पाई कामनoe 180 है रेडियो में चेंज कर रहे है। जब आप 60 को 180 से काटेंगे या भाग देंगे यहाँ पर 0-0 कर जागा 6-3-18 तो एक सुस्टी का मान क्या होता है पाई तो पाई बटे 3 पाई बटे 3 यहाँ पर काई में चेंज हो गया ठीटा में चेंज हो गया जो रेडियन में आपसे आंसर मांग रहा है तो ठीटा बरावर आपको क्या मिल गया पाई बटे तीन तो यहाँ पर आपको लेफ एंसाइट बरावर रहे चैस के या रेट हैंड सैट के आपने सैट पर रूप कर दिये सिद्ध कर दिये या मान निकलाया है आप वीडियो को बार बार देखते रहे हैं अगर आपको वीड